Welcome back guys, आज हम लोग खेलने जा रहे हैं बाइकर प्रिजन एस्केप। यहाँ से चलते हैं, इसे ओपन करेंगे, फटाफट से ओपन करते हैं। ओपन कर लिया, अंदर चलते हैं, अंदर भी आ चुके हैं और इसे भी ओपन करना होगा, इसे भी ओपन कर लिया। और मेरे सामने लेडर है, इसे लेडर की मदद से ऊपर चलेंगे। तो हम लोग यहाँ भी आ चुके हैं और यहाँ का एरिया पूरी तरीके से फ्लैट है। ये बटन दबाएंगे, दबा दिया और मेरे सामने आयरन प्लेट खुलकर आ चुका है और हम लोग इसी के जरिए जंप करके अगले स्टेज में जाएंगे और सामने जो होल है उसके अंदर चलेंगे। तो फटाफट से अंदर चलते हैं, नीचे चलना होगा। तो हम लोग नीचे भी आ चुके हैं, आगे बढ़ते हैं और ये रहा बटन, बटन दबाते फटाफट से दबा दिया और यहाँ से निकलते हैं। और ये गार्ड मेरे पीछे पड़ चुका है, बाइकर बेरीज मेरे पीछे पड़ चुका है और मुझे यहाँ से भागना पड़ेगा। वो रहा पाइप, जंप करते हैं, जंप किया, आगे बढ़ते हैं। इस सिंगल पाइप पर जंप करेंगे अच्छी तरीके से, जंप करते हैं, जंप हो जा मैन, जंप किया, आगे बढ़ते हैं फटाफट से। अब जंप करेंगे डबल पाइप पर, जंप किया, आगे बढ़ते हैं, इस होल के अंदर चलेंगे, अंदर भी आ चुके हैं, नीचे चलते हैं, नीचे भी आ चुके हैं। और हम लोग यहाँ आ चुके हैं किसी टॉयलेट के अंदर। सारे डोर ओपन करेंगे, ओपन किया और हम लोग आ चुके हैं नीचे। अब मुझे अच्छी तरीके से जाना होगा और यहाँ का एरिया पूरी तरीके से फ्लैट है तो मुझे अच्छी तरीके से आगे बढ़ना होगा। इस बटन को दबाते हैं, दबा दिया, आगे बढ़ते हैं फटाफट से। ओके, और मेरे सामने जो स्टोन का पिलर है तो मुझे इस पर जंप करके ऊपर जाना होगा। तो हम लोग ऊपर भी आ चुके हैं, आगे बढ़ते हैं। जंप करना होगा क्योंकि नीचे काफ़ी खतरनाक सा ट्रैप है और मुझे बचते हुए यहाँ से अगले स्टेज में जाना होगा। ये गोला भी तुरंत गया है इस तरफ, इसका मतलब कुछ सेकेंड तो लगेगा ही। यहाँ पर स्टे करते हैं, स्टे कर चुके हैं और ये गोला फिर से आया और चला गया। अब आगे बढ़ते हैं, फटाफट से आगे चलते हैं, उसके बाद देखते हैं क्या सीन होगा। और यहाँ पर स्टे कर चुके हैं और ये गोला चला गया है। आगे बढ़ते हैं फटाफट से। ओके, इसके ऊपर जंप करेंगे और अच्छी तरीके से चलते हैं। ऑलराइट, हम लोग यहाँ भी आ चुके हैं, आगे बढ़ते हैं। और ये बाइकर बेरीज का गार्ड मेरे पीछे पड़ चुका है। व्हील घुमाते हैं, घुमा दिया। उस तरफ का डोर ओपन हो चुका होगा, लेकिन ये बाइकर बेरीज मेरे पीछे पड़ चुका है, मुझे किल कर सकता है, भागना पड़ेगा। जंप करते हैं, जंप किया और यह स्टेयर्स बीच बीच में टूटा हुआ है, इसीलिए मुझे कोऑर्डिनेशन मिला के अच्छी तरीके से जंप करना होगा। फिर से जंप किया, एक बार और जंप करेंगे तो हम लोग यहाँ भी आ चुके हैं। आगे बढ़ते हैं फटाफट से।
All right, lever pull down करेंगे, पुल डाउन किया और यहाँ पर लिफ्ट हमारा एक्टिवेट हो चुका है और हम लोग ऊपर जा रहे हैं। कुछ सेकंड वेट कर लेते हैं। हम लोग ऊपर आ भी चुके हैं। सामने एक मशीन है, इसका यूज़ कर लेते हैं। बटन दबा दिया, अब मेरे अंदर आ जाएगा एक एबिलिटी। अब हम लोग अच्छी तरीके से जंप करते हुए जा रहे हैं, दिक्कत वाले कोई भी सीन नहीं है। आगे बढ़े, फिर से चलते हैं, उस आयरन प्लेट पर चलेंगे, फिर से एक बार जंप करेंगे, जंप किया और आगे बढ़ते हैं। ऑलराइट, फिर से जाएंगे स्टोन के वॉल पर जंप किया, फिर से आगे चलेंगे। आयरन प्लेट है, इस पर भी जंप किया और अच्छी तरीके से यहाँ से निकलते हैं, दिक्कत वाली कोई भी सीन नहीं है। ये रहा लेडर, इसकी मदद से ऊपर चलते हैं। यहाँ पर एक और लेडर है, ऊपर चलते हैं फटाफट से। आ चुके हैं यहाँ पर। सामने वॉल पर एरो का सिंबल है, तो मुझे क्या करना होगा, इस पर चढ़ते हैं। यहाँ पे जगह बना हुआ है, इसे ओपन करते हैं। ओपन किया, स्टेयर्स पकड़ते हैं और इस लेडर की मदद से हम लोग ऊपर जा रहे हैं। ओके, नीचे चलते हैं। तो हम लोग आ चुके हैं नीचे और यहाँ का जो एयर प्रेशर है बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और मुझे अच्छी तरीके से जाना होगा। बहुत सही है मैन, अच्छी तरीके से आगे बढ़ते हैं। इसके ऊपर जंप करेंगे, जंप किया। अब हम लोग काफ़ी अच्छी तरीके से आगे बढ़ रहे हैं। इस पाइप पर जंप करना होगा, फिर से एक बार जंप करेंगे, सटीक तरीके से जंप करेंगे। ऑल राइट, इसके ऊपर चलते हैं, ऊपर चलते फटाफट से, फिर से ऊपर चलेंगे और ऊपर पाइप है। ओके, हम लोग यहाँ आ चुके हैं, ऊपर चलते हैं फटाफट से, ऊपर चलेंगे। सबसे पहले आ चुके हैं, अब मुझे नीचे जाना होगा, नीचे भी आ चुके हैं। इस पर जंप करेंगे, फिर से एक बार जंप करते हैं, इसके ऊपर भी आ चुके हैं। व्हील घुमाते हैं, व्हील घुमा के पूरी तरीके से क्लोज कर लिया है। उस तरफ चलते हैं और अब देखते हैं क्या सीन होता है। और यहाँ पर जो ब्लॉक है, मुझे इस पर जंप करना होगा। सामने जो व्हील है इसे पूरी तरीके से घुमा के क्लोज करते हैं, क्लोज कर लिया, यानी कि नीचे का दोनों व्हील हम लोगों ने घुमा दिया। तो अब बचा क्या, ऊपर चलते सीधा। और ये मेरे सामने आयरन लेडर है, इसकी मदद से ऊपर चलेंगे और हम लोग काफ़ी अच्छी तरीके से ऊपर आ भी चुके हैं। सामने व्हील है, इसे भी घुमाकर क्लोज करेंगे, क्लोज कर लिया। और ऊपर का जो एयर है वो बंद हो चुका है। अब हम लोग अच्छी तरीके से आगे बढ़ सकते हैं, दिक्कत वाले कोई भी सीन नहीं है। ओके, ऊपर भी आ चुके हैं। सिंगल ब्लॉक पर जंप करके सीधा वॉल पर जंप करेंगे और सामने जो होल है उसके अंदर जाएंगे। अगर मुझे BIKER BARRY'S के प्रिजन से निकलना है तो मुझे इन सारे ट्रैप को एक एक करके अच्छी तरीके से पार करना ही होगा। एक बात का ध्यान रखना है कि मुझे एक भी बार किल नहीं होना है।
और यहाँ का जो एयर है वो मेरी मदद कर रहा है आगे बढ़ने में। हमारे बॉडी को काफ़ी ज़्यादा पुश मिल रहा है, हमारे कैरेक्टर की बॉडी को। और ये सबसे लास्ट स्टेज है या स्टेप है, उसके बाद हम लोग पहुंच जाएंगे लास्ट मतलब स्टेज में पहुंच जाएंगे। ये स्टेप है, अब आ चुके हैं अगले स्टेज में। ओके, इस लेडर की मदद से ऊपर आ चुके हैं, जंप करना होगा, कोऑर्डिनेशन मिला के जंप करते हैं और अंदर चलते। लेकिन पहला अटेम्प्ट पूरी तरीके से फेल हो चुका है, सेकेंड बार ट्राई करेंगे और इस बार हम लोगों ने काफ़ी अच्छी तरीके से जंप करा, अंदर आ चुके हैं। आगे बढ़ते हैं फटाफट से, नीचे आ चुके हैं, बहुत सही है मैन। और मेरे सामने वेपन है, काफ़ी दूर है, वेपन लेना पड़ेगा। और यहाँ का जो गेरी the safe है ये मुझे किल करने के लिए मेरे पीछे आ रहा है। ये BIKER BARRY'S का ही सेफ है। ये रहा वेपन, वेपन लेते हैं, वेपन ले लिया और वो टेबल के अंदर फंस चुका है। फटाफट से मैं इसे फिनिश कर देता हूँ और मैंने इसे डैमेज देना शुरू भी कर दिया है। अब इसे डैमेज नहीं पड़ रहा है, डैमेज पड़ा, फिर से पड़ा, अब नहीं पड़ रहा डैमेज। इसे टेबल से छुड़ाना पड़ेगा, टेबल छुड़ाते हैं। इस बार फिर से डैमेज पड़ा। इसका जो एचपी है मैंने रेड कर दिया, थोड़ा और बचा, इसे छुड़ाते हैं ताकि हम लोग इसे किल करके यहाँ से निकल सकें। ओके, अब ये मेरे पीछे पड़ चुका, आने देते हैं। जिस तरफ हम लोग जा रहे हैं ठीक उसी तरफ एक डोर ओपन होने वाला है, उस तरफ जाएंगे। अभी पूरी तरीके से सील है, लेकिन इसे किल करते ही यहाँ एक रास्ता बन जाएगा, तो किल करते हैं फटाफट से। ऑल राइट, ये हो चुका है ब्लास्ट। आगे निकलते हैं, ये रहा एरो का सिंबल। अब सीधा हम लोग अपने कैरेक्टर को इस तरफ लेकर आएंगे और हम लोग अच्छी तरीके से जा रहे हैं। बहुत सही है मैन, आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे जंप करके यहाँ पे आ चुके हैं। ये रहा स्टेयर्स, इस स्टेयर्स की मदद से ऊपर चलते हैं। कुछ सेकंड वेट कर लेते हैं और यहाँ पर हम लोग आ चुके हैं। यहाँ का डोर तो पहले से ही ओपन है और एरो का सिंबल ऊपर जा रहा है, तो हम भी क्या करेंगे, ऊपर जाएंगे और इस लेजर से बचते हुए जाएंगे। और हम लोग काफ़ी अच्छी तरीके से बचते हुए जा रहे हैं। और यहाँ पर हम लोगों ने सेकंड लेजर को भी बीट कर दिया है, दो लेजर और बचा है और ये रहा थर्ड लेजर को भी बीट कर दिया। अब बचा है सबसे लास्ट लेजर, तो इससे भी बचना पड़ेगा, इससे भी हम लोग बच चुके हैं। लैंड करते हैं, लैंड कर चुके हैं। आगे बढ़ते हैं फटाफट से। ऑल राइट, अब मुझे यहाँ जंप करना होगा। काफ़ी अच्छी तरीके से हम लोग जंप कर रहे हैं, बहुत सही है। मैंने एक बार और जंप करेंगे। ओके, अब मुझे इससे फाइट करना पड़ेगा। ये बेरीज बॉस है, इसके पास फोर व्हील वाला व्हीकल है और हमारे पास टू व्हील वाला मोटरसाइकिल है। फटाफट से मैं इसे किल करूंगा और मैंने इसका हेल्थ बहुत ही ज़्यादा कम कर दिया, देख सकते हो आधा से भी नीचे कर दिया है। अब मैं क्या करूंगा, इसे पूरी तरीके से हम लोग निपटा देंगे, किल कर देंगे ताकि हम लोग यहाँ से निकल सके व्हीकल लेकर। बस थोड़ा ही और बचा है, थोड़ा ही और बचा है। ऑल राइट, ये ब्लास्ट हो चुका है, गैराज का डोर ओपन हो गया, इसे लेकर हम लोग निकल जाएंगे। लाइक कर लेना, सब्सक्राइब भी।